ये वीडियो देखा आपने ये स्वास्ति भाग की बड़ी लापरवाही है वैक्सीन से भरा डिब्बा सड़क पर लावारिस पड़ा मिला है ये पूरा मामला फिरोजबाद के सदर बाजार इस्थित खिड़की का है जहां शरिवार को वैक्सीन से भरा हुआ एक डिब्बा लावारिस पड़ा मिला छेते लोगों का कहना है कि आए दिन वैक्सीन के डिब्बे यहां पड़े रहते हैं जुबा कोई वैन आती है जो ये डिब्बे यहां डाल जाती है और पूरे दिन डिब्बे लावारिस पड़े रहने के बाद शाम को मोडर साइकल पर कोई आता है और ये डिब्बे उठा कर ले जाता है लोगों का अंदेशा ये भी है कि ये वैक्सीन किसी के लगाई नहीं जाती बस कागजों पर ही खाना पूर्ती कर दी जाती है वहिंस पूरे मामले पर जब CMO फिरोजबाद को सिती से अगत करा आगया तो उन्होंने कहा कि इसकी जानकारी उन्हें नहीं थी वह एनम को भेज कर दिब्बा उठवा लेंगे इसकी बाद एनम आर्ती मैडम ने खुद ना आकर किसी लड़के को भेज कर दिब्बा मंगवाया अगर ऐसी सिती में वैक्सीन खराब हो जाए और वहीं पब्लिक को लगा दी जाए इसका क्या परड़ाम होंगे और उसका जिम्मेदार आखिरकार कौन होगा ये कधन विचारी होगे है कि अधिन दिन से यह लगबग यहां रखा रहता है तिर में रखा रहता है और शाम वाइक ब्यादा वो लेके जाता है तिर्टे में क्या रहता है अंदर ने वहैंदे कभी खुल गरीदे कऊ अधिका धिप अहे क्या है तैस कि हमें इस मतलब का आए संновス Calds कर अधिन पर अतारे इसजुम्मेदारी में अंदर रखता हूं डाग-इस तो कब रखते वाप अंदर इसको विसह सी ना कोई लेने नहीं आता है कितने दिन से यहां आई दिन रखा जाता है या फिर दो दिन ही रखा गया है बेरे जानने ये दो दिन तो हमने फुदी राय अंदर रखा है बीरो रिपोर्ट लाइब इंडिया रूस लखनौ